12.3 यांत्रिक उर्जा संरक्षन का नियम Law of Conservation of Mechanical Energy माना M. द्रव्यमान की एक वस्तू H. उचाई से स्वतंतरता पुर्वक गिराई जाती है प्रारंभ में वस्तू की इस्थितिज उर्जा MGH है और गतिज उर्जा शुन्य है क्यूंकि इसका प्रारंभिक वेग शुन्य है इस प्रकार वस्तू की कुल उर्जा MGH है जब यह वस्तू गिरती है तो इसकी इस्थितिज उर्जा गतिज उर्जा में परिवर्टित होती है यदि दिये हुए छड़ पर वस्तू का वेग V है तो गतिज उर्जा 1 बाइ 2 MW स्क्वेर होगी वस्तू जैसे जैसे नीचे गिरती है इसकी इस्थितिज उर्जा कम होती जाती है तथा गतिज उर्जा बढ़ती जाती है जब वस्तू धर्टि पर पहुँचने वाली होती है तो इस अवस्ता में वस्तू का अंतिम वेग V अधिक्तम हो जाएगा इसलिए अब गतिज उर्जा अधिक्तम तथा इस्थितिज उर्जा न्यून्तम होगी हम जानते हैं कि सभी बिंदूओं पर वस्तू की इस्थितिज उर्जा तथा गतिज उर्जा का योग समान रहता है अर्थात इस्थितिज उर्जा धन गतिज उर्जा बराबर नियत चित्रक्रमांग 17 गिर्ती हुई वस्तू किसी वस्तु की गतिज उर्जा तथा इस्थितिज उर्जा का योग उसकी कुल यांत्रिक उर्जा है हम देखते हैं कि किसी पिंड के मुक्त रूप से गिरते समय इसके पत्थ में किसी बिंदु पर इस्थितिज उर्जा में जितनी कमी होती है गतिज उर्जा में उतनी ही प्रिधी होती है बहुत से ऐसे अन्य उदाहरणों और तरकों के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि उर्जा को ना ही नश्ट किया जा सकता है और ना ही उत्पन किया जा सकता है इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन किया जा सकता है अर्थात ब्रम्हांड की कुल उर्जा नियत रहती है यही उर्जा सनरक्षन का नियम है आए क्रिया कलाब द्वारा इसे और समझने का प्रयास करते हैं